Hello everyone, NewPlatform के यूट्यूब चैनल में आप सभी का स्वागत है। अभी हम लोग करने वाले हैं Bihar board class tenth science जो है केमिस्ट्री का चैप्टर टू करेंगे। चैप्टर टू जो अम्ल, क्षारक एवं लवण है उसके ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन आंसर करेंगे। तो वीडियो को शुरू करने से पहले आप लोग एक बार नीचे डिस्क्रिप्शन चेक कर लेना, जो लोग पहले का वीडियो नहीं देखे हैं तो वो लोग देख लेना। सोशल साइंस, साइंस और बहुत सारे वीडियो मैं इससे टेंथ और नाइन्थ का बना चुका हूँ, जिसको देखने के लिए आप Playlist भी चेक कर सकते हैं, या ऊपर वीडियो के ऊपर एक आइकन दिखेगा, वहाँ भी जब आप क्लिक करेंगे तो वहाँ से भी देख सकेंगे। तो चलिए बिना देर किए हुए शुरू करते हैं। पहला प्रश्न कहता है, एक छात्र जांच परख नली में लिए गए सोडियम बाइकार्बोनेट के तनु विलयन में सार्वभौम सूचक की कुछ बूंद मिलाता है तो निम्नलिखित में से कौन सा रंग दिखेगा? तो कौन सा रंग दिखेगा? तो इसका सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन बी, हरा रंग दिखेगा। अगला सवाल पे चलते हैं। निम्नलिखित में से किस विलयन का उपयोग दीवारों की सफ़ेदी करने के लिए किया जाता है? दीवारों की सफ़ेदी के लिए किस विलयन का उपयोग किया जाता है? तो इसका सही जवाब हो जाएगा option B, C A O H two, calcium hydroxide का उपयोग किया जाता है। अगला चलते हैं। कोई विलयन नीले लिटमस पत्र को लाल कर देता है, इसका पीएच संभवतः होगा। इसका पीएच कितना होगा जब नीले लिटमस पत्र को जो है लाल कर देगा? चलिए, तो इसका सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन ए पाँच, मतलब क्या होगा? अम्लीय होगा, जिसका पीएच मान सात से कम होगा। अगला सवाल, लवण N A two C O three का जलीय विलयन का पीएच होगा। N A two C O three के जलीय विलयन का पीएच कितना है बताना है आपको। तो इसका सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन बी सात से अधिक होगा, क्योंकि यह क्षारीय है। चलिए अगला सवाल पे चलते हैं। ऑक्सीजेलिक अम्ल की प्राकृतिक स्रोत निम्नलिखित में से कौन है? कहने का मतलब ऑक्जेलिक अम्ल के प्राकृतिक स्रोत निम्नलिखित में से कौन होता है? चार ऑप्शन दिए गए हैं। चलिए मैं बता देता हूँ, इसका सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन बी टमाटर। टमाटर में ऑक्जेलिक अम्ल होता है। अगला सवाल पे चलते हैं। निम्नलिखित में से कौन सा आयन लाल लिटमस विलयन को नीला कर सकता है? कौन सा आयन लाल लिटमस पत्र को जो होता है नीला कर सकता है? तो इसका सही जवाब हो जाएगा option B O H minus ion होता है। चलिए अगला चलते हैं सवाल। संगमरमर का रासायनिक सूत्र क्या है? संगमरमर का रासायनिक सूत्र क्या होता है? तो इसका सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन ए होता है C A C O three, calcium carbonate. अगला सवाल, चीनी का रासायनिक सूत्र क्या होता है? तो आपको ये याद रखना चाहिए, काफ़ी इंपॉर्टेंट प्रश्न है, चीनी का रासायनिक सूत्र। चलिए मैं बता देता हूँ, चीनी का रासायनिक सूत्र हो जाएगा option C, C twelve H बाईस और ओ ग्यारह।
अगला सवाल पे चलते हैं, सोडियम कार्बोनेट का अनुसूत्र है। सोडियम कार्बोनेट का अनुसूत्र है, तो सोडियम कार्बोनेट का अनुसूत्र होता है N A two C O three. अगला सवाल, सल्फ्यूरिक अम्ल का अनुसूत्र होता है। सल्फ्यूरिक अम्ल का अनुसूत्र होता है, तो इसका सही जवाब हो जाएगा option B H two S O four. अगला, नीला थोथा जिसको तुतिया कहा जाता है का रासायनिक सूत्र क्या है? नीला थोथा या तुतिया का रासायनिक सूत्र क्या है? तो इसका सही जवाब हो जाएगा option B C U S O four five H two O, मतलब कॉपर सल्फेट और पाँच जल। ऐसे याद कीजिएगा, जल्दी से याद हो जाएगा। अगला सवाल पे चलते हैं, बेकिंग पाउडर का अनुसूत्र क्या है? बेकिंग पाउडर का अनुसूत्र क्या होता है? चलिए मैं इसका जवाब बता देता हूँ। इसका सही जवाब हो जाएगा option C N A H C O three, sodium bicarbonate. अगला सवाल, खरिया का रासायनिक सूत्र क्या है? खरिया जिसको चौक कहते हैं उसका रासायनिक सूत्र क्या होता है? चलिए मैं बता देता हूँ, इसका सही जवाब हो जाएगा option C C A C O three, calcium carbonate ही होता है। जो संगमरमर का होता है वही खरिया का भी होता है। चलिए अगला सवाल पे चलते हैं, ग्लूकोज का रासायनिक सूत्र होता है। ग्लूकोज का रासायनिक सूत्र क्या होता है? चलिए मैं बता देता हूँ, इसका सही जवाब हो जाएगा option B C six H two L O six हो जाता है ग्लूकोज। अगला सवाल, निम्नांकित में कौन लवण है? लवण को पहचानना है, लवण कौन सा हो जाएगा? तो चलिए मैं बता देता हूँ, इसका सही जवाब हो जाएगा option B N A O H, sodium hydroxide हो जाएगा जो कि लवण होगा। अगला सवाल, अम्लीय विलयन का पीएच मान होता है। अम्लीय विलयन का पीएच मान कितना होता है? तो इसका सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन बी सात से कम होता है अम्लीय विलयन का पीएच मान। अगला सवाल पे चलते हैं, उदासीन जल का पीएच होता है। उदासीन जल का पीएच जो होता है ना, उदासीन ना अम्लीय होगा ना क्षारीय होगा, इसका मतलब सात होगा। ऑप्शन ए हो जाएगा इसका सही जवाब। अगला सवाल पे चलते हैं, निम्नलिखित में से पीएच का कौन सा मान क्षारक विलयन का मान देता है? क्षारक है तो सात से अधिक होगा, सात से अधिक वाला ऑप्शन कौन सा है? ऑप्शन डी है, तो इसका सही जवाब ऑप्शन डी हो जाएगा। चलिए अगला सवाल पे चलते हैं, दूध से दही बनाने में बनने में निम्नांकित में से कौन सी क्रिया होती है? दूध से दही बनना कैसी प्रक्रिया होती है? क्रिया होती है तो इसका सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन सी किण्वन होती है दूध से दही बनना। अगला सवाल पे चलते हैं, लिटमस विलयन बैंगनी रंजक होता है जो निम्न में किसके किससे निकाला जाता है? बैंगनी रंजक जो होता है लिटमस विलयन किससे निकाला जाता है? तो लिटमस जो होता है वो निकाला जाता है लाइकेन से। किससे? लाइकेन से। तो इसका सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन ए। अगला सवाल पे चलते हैं, सोडियम कार्बोनेट के जलीय घोल, थोड़ा सा टाइपिंग मिस्टेक है, एडजस्ट कर लीजिएगा आप लोग। सोडियम कार्बोनेट के जलीय घोल में मिथाइल ऑरेंज का घोल मिलाने पर घोल का रंग परिवर्तित होकर कैसा हो जाता है? सोडियम कार्बोनेट के जलीय घोल में मिथाइल ऑरेंज का घोल मिलाने पर घोल का रंग कैसा हो जाएगा? तो इसका सही जवाब है ऑप्शन ए, पीला हो जाएगा। अगला सवाल, किसी कोलाइड विलयन में निलंबित कणों से प्रकाश के प्रकीर्णन को कहा जाता है। किसी कोलाइड विलयन में निलंबित कणों से प्रकाश के प्रकीर्णन को क्या कहा जाता है? तो इसका सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन सी, टिंडल प्रभाव कहा जाता है। अगला सवाल, हमारा शरीर पीएच के कितने परास के बीच कार्य करता है? हमारे शरीर में जो होता है पीएच का मान कितना से कितना तक रहता है? तो इसका सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन सी, दो दशमलव एक से तीन दशमलव आठ तक होता है। अगला सवाल, कोई विलयन लाल लिटमस को नीला कर देता है, कोई विलयन लाल लिटमस को नीला कर देता है तो उसका पीएच मान क्या होगा? तो लाल लिटमस पत्र को नीला करता है तो कहने का मतलब ये क्षारीय है, तो क्षारीय है तो उसका पीएच मान सात से अधिक होगा, तो इसमें ऑप्शन कौन सा सही हो जाएगा? ऑप्शन डी सही हो जाएगा। अगला सवाल पे चलते हैं, निम्नांकित में कौन एक अम्ल है? कौन एक अम्ल है इसकी पहचान करना है, तो इसका सही जवाब हो जाएगा option D H N O three, H N O three हो जाएगा। अगला सवाल पे चलते हैं, निम्नांकित में कौन भस्म नहीं है? भस्म नहीं है चुनना है, तो भस्म कौन नहीं है? इसका सही जवाब हो जाएगा option D N S C L, क्योंकि यह लवण होता है, ये नमक होता है, नमक का सूत्र होता है, इसीलिए यह भस्म नहीं है। अगला सवाल पे चलते हैं, निम्नांकित में कौन लवण है? निम्नांकित में कौन लवण है? तो इसका सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन बी एन ए सी एल। मैंने बताया था कि नमक जो होता है लवण होता है, तो एन ए सी एल हो जाएगा। अगला सवाल, निम्नांकित में किसमें अम्ल के गुण नहीं होते हैं? तो किसमें अम्ल के गुण नहीं होते हैं? तो इसका सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन ए, जो लाल लिटमस पत्र होना चाहिए यहाँ को नीला कर देता है, तो वो क्या होगा? अम्ल नहीं होगा, वो क्षार हो जाएगा। अगला सवाल, जल में घुलनशील भस्म क्या कहलाते हैं? जल में घुलनशील भस्म क्या कहलाते हैं? तो उसको कहते हैं क्षार कहते हैं। क्या कहते हैं? क्षार कहते हैं। अगला सवाल, कार्बन डाइऑक्साइड जल से अभिक्रिया करके बनता है। कार्बन डाइऑक्साइड जल से अभिक्रिया करके बनाता है, क्या बनाता है? तो कार्बन डाइऑक्साइड जब जल से अभिक्रिया करता है तो वो बनाता है कार्बोनिक अम्ल।
अगला सवाल, एसिटिक अम्ल दुर्बल अम्ल है क्योंकि? एसिटिक अम्ल दुर्बल अम्ल है क्यों? तो इस, इसका सही जवाब क्या हो जाएगा आप लोग को नीचे कमेंट करके कमेंट बॉक्स में हमें बताना है। एसिटिक अम्ल जो है दुर्बल अम्ल क्यों है? और नहीं जवाब पता है तो अगला पार्ट इसका जो आने वाला है सेकेंड पार्ट उसको देखिएगा, उसमें मैं इसका जवाब बता दूंगा। तो दोस्तों उम्मीद करता हूं आपको ये वीडियो पसंद आया। पसंद आया तो लाइक कर दीजिएगा और जो लोग अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं सब्सक्राइब कर दीजिएगा। और ऐसे ही लगातार वीडियो पाने के लिए आप नोटिफिकेशन जाने के लिए साइड में बेल आइकन होगा उसको भी दबा दीजिएगा।